हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और शानदार तरीके से अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि UP triple S C PET PET exam के बारे में आज हम जानने वाले हैं। ये वैकेंसी रिलीज हुई थी तो मैंने आपको बताया था कि आप इस फॉर्म को अप्लाई कर लीजिए। जिन स्टूडेंट ने अप्लाई नहीं किया या जो अभी तक इससे अपडेटेड नहीं है कि क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, एग्जाम में क्या आने वाला है, कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं, उनकी हमें कैसे प्रिपरेशन करनी है, syllabus क्या रहने वाला है, आइए आज की इस क्लास में हम उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को डिस्कस करेंगे। आज की इस क्लास के बाद आपका कहीं भी कोई भी किसी भी तरह का डाउट नहीं रहेगा। क्लियर है? तो आइए जल्दी से जुड़ जाइए, स्टार्ट करते हैं हम। दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी, इसमें हम आज कंप्लीट इंफॉर्मेशन को जानेंगे, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी एक एक चीज बताऊंगा, एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा आपको, है ना। अगर आप बिल्कुल फ्रेश स्टूडेंट हो, बिल्कुल कुछ नहीं आता ना, उसको भी आज कहीं कोई डाउट नहीं रह जाएगा। आपको किसी के पास नहीं जाना, किसी से कुछ नहीं पूछना, क्या होता है, कैसे होता है, कहाँ गए, क्या करें, कोई कंफ्यूजन नहीं। एक एक चीज बताऊंगा मैं आपको। देखो, P for preliminary, E for examination, T for test, यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी पेट का मतलब होता है प्रारंभिक अर्हता परीक्षा, है ना। ये एग्जाम यूपी ट्रिपल एस सी से पिछले दो एग्जाम कंडक्ट करवा चुकी है यूपी ट्रिपल एस सी। इसमें उत्तर प्रदेश सरकार के अंतर्गत आने वाली ग्रुप सी की वैकेंसीज के लिए रिक्रूटमेंट कंडक्ट किया जाता है। ये आपके प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन होते हैं, यानी कि एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। इस एग्जाम का एक परसेंटाइल नॉर्मलाइज्ड स्कोर आपको डिक्लेयर किया जाएगा। उस स्कोर कार्ड के बेस्ड पर नई कोई वैकेंसी अगर रिलीज होती है तो उस रिलीज की गई वैकेंसी में उसके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अगर आप उसकी कट ऑफ को सेटिस्फाई करते हैं तो आप उस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और जब आप अप्लाई करेंगे तो आपका एक एग्जाम कंडक्ट होगा और उस एग्जाम और रिलेटेड जो टर्म्स होंगे उनको फुलफिल करने के बाद फाइनल आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा और आप क्वालिफाई हो जाएंगे और आपकी सरकारी नौकरी लग जाएगी। क्लियर है? तो आइए अब इन बातों को क्लियर तरीके से जानते हैं और समझते हैं। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी के लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहने वाली है, आप जानना चाहते हैं कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो मैं एक अच्छी बात बताना चाहता हूं आपको। इसके लिए आपकी एज 18 से 40 वर्ष होनी चाहिए। कितनी? 18 से 40 वर्ष, ठीक है। देख पा रहे हो आप, अगर आप फॉर्म निकलने और लास्ट डेट तक, जो डेट उस पर मेंशन की गई है जब नोटिफिकेशन आता है, तब आप 18 से 40 वर्ष के बीच के होने चाहिए। क्लियर?
नेक्स्ट दोस्तों, इसके लिए जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म इस साल 2023 का रिलीज हुआ था वो 1 अगस्त 2023 को रिलीज कर दिया गया है। आपको मैंने इन्फॉर्म कर दिया था। अगर आपने अप्लाई नहीं किया है, ध्यान देना, अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो मेरे प्यारे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि लास्ट डेट जो है वो 30 अगस्त 2023 है। क्या है? 30 अगस्त 2023। अगर 30 अगस्त 2023 से पहले आपने अप्लाई नहीं किया तो फिर गाते रहना मत चूको चौहान। सुनिए ना पृथ्वीराज रासो की वो कविताएं, वो पंक्तियां, समझ रहे हो? ये ऐसा अवसर है कि आपको बहुत गोल्डन चांस मिलने वाला है। इस बार यूपी ट्रिपल एस सी से बम्पर वैकेंसीज रिलीज होने वाली है, समझ रहे हो आप इस चीज को? ध्यान दो, लास्ट डेट क्या है आपकी? 30 अगस्त 2023। अभी वीडियो कंप्लीट होते ही आप तुरंत फॉर्म को अप्लाई कर लो। क्लियर? लास्ट डेट आपकी फी पेमेंट की क्या रहने वाली है? 30 अगस्त 2023, यानी कि 30 अगस्त 2023 तक ही आप फीस पेमेंट कर सकते हो। इसके बाद आपको कोई चांस नहीं मिलेगा, ध्यान देना, ठीक है। करेक्शन लास्ट डेट, आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया है, जिन्होंने पहले कर दिया या जो अभी जल्दी जल्दी में जाके कर रहे हैं, अगर कहीं गलती हो जाती है आपसे तो ध्यान से सुनो, कहीं भी कोई भी अगर किसी भी तरह की गलती होगी फॉर्म में, डेट ऑफ बर्थ को लेके किसी चीज की कोई भी एक पॉइंट पे भी डाउट है आपको, तो बाद में आपके रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद कहीं किसी पॉइंट में किसी तरह का इंटरप्शन ना आए, रुकावट ना आए दोस्तों, है ना, कि इतनी मेहनत की आपने और क्या आप चाहते हो कि आपकी परिश्रम का फल नेगेटिव हो? आपने रिजल्ट क्वालिफाई कर लिया लेकिन किसी रीजन की वजह से, किसी डॉक्यूमेंटल एरर की वजह से आप आउट हो जाते हो, या फिर कभी ऐसा होता है कि जब फॉर्म आपने गलत अप्लाई किया तो आपको एडमिट कार्ड नहीं रिलीज होगा, आपका एग्जामिनेशन फॉर्म रिलीज ही नहीं होगा, समझ रहे हो, रिजेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट में आप आ जाओगे। तो ऐसी गलती करने से बचो, ठीक है। फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है मैंने बताया आपको, ऐसी गलती करने से बचो। अगर ऐसी गलती हो गई है तो मेरे प्यारे भाइयों मैं आपको बताना चाहता हूं कि 6 सितंबर 2023 ये इतनी इंपॉर्टेंट डेट है कि ये आपकी जिंदगी बदल सकती है। गलत जीवन में गलती को सुधारने का कोई मौका नहीं मिलता, लेकिन यहाँ देखो सरकार आपको अपनी गलतियों को सुधारने का एक अवसर दे रही है। वो क्या है? 6 सितंबर 2023। 6 सितंबर 2023 तक अगर आपने अपनी गलतियों को नहीं सुधारा तो फिर कौन सुधारेगा? समझ रहे हो इस बात को? आपको इसे इंप्रूव कर लेना, करेक्शन कर लेना है, फॉर्म आप देख लेना कहीं कोई किसी भी तरह की गलती आपकी ना रह जाए, ठीक है दोस्तों। आइए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मेरे प्यारे भाइयों, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर विज्ञापन संख्या जीरो सेवन परीक्षा 2023 की परिशिष्ट वन है ना। अब हम इसके syllabus को जानेंगे कि जिस एग्जाम के लिए मैं आपको बता रहा हूं, आप मुझे सुन पा रहे हो और समझना चाहते हो, है ना, तो आज मैं आपको बता दूं इसका कंप्लीट syllabus और उसको कैसे प्रिपेयर करना है, मैं किस सेक्शन में आपकी हेल्प करूंगा, ये आपको देखना है, ठीक है। जब आप देखोगे, सुनोगे, समझोगे तो आपका अपने आप ऑटोमेटिक कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा।
गारंटी दे रहा हूं, hundred and one percent, hundred percent की गारंटी दे रहा हूं, आपका सिलेक्शन होगा। समझ रहे हो? बस जैसा बता रहा हूं, जो बता रहा हूं उसे फॉलो करते चले जाओ आप। क्लियर है? ध्यान दो। <clears throat> देखो, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी, ठीक है, इसमें प्रश्नों की संख्या सौ रहने वाली है। कितने प्रश्न आएंगे? टोटल सौ प्रश्न आएंगे आपके। और एक अच्छी बात बता दूं, सबसे ज्यादा आप जो जिस प्रश्न को पूछते हो, स्पेशली जो फर्स्ट टाइम पेट दे रहे हैं, ठीक है, दो घंटे का पेपर होगा आपका, दो घंटे का एग्जाम। कितने घंटे का? दो घंटे का, वन एंड वन टू, समझ रहे हो? ध्यान दो इधर, दो घंटे का पेपर होगा और प्रश्नों की संख्या सौ होगी और सौ प्रश्न सौ अंक, बिल्कुल भी नाइंसाफी नहीं, कोई नाइंसाफी नहीं कर रही सरकार आपके साथ। सौ प्रश्न दिए जाएंगे और उसके लिए पूर्णांक जो होंगे, मैक्सिमम मार्क्स वो सौ होंगे। क्लियर है? आइए आगे देखते हैं। आप देख पा रहे हैं सीरीज क्रम संख्या पहला है भारतीय इतिहास, इंडियन हिस्ट्री। भारतीय इतिहास से मेरे दोस्तों पांच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे और वो कौन कौन से होंगे आइए देखते हैं। पहला है सिंधु घाटी सभ्यता। देखो पेट में एक जो सबसे अच्छी बात है वो ये है ना कि इन्होंने पूरा ब्यौरा दे रखा है, समझ रहे हो? जो स्मार्ट स्टूडेंट है ना, कैसे स्मार्ट, यहां से स्मार्ट, वो स्मार्ट स्टडी करेगा और एक पैटर्न पे पढ़ाई करेगा अपनी, जो कंटेंट आपको प्रोवाइड करूंगा उसको आप फॉलो करते चले जाइए, ठीक है। रिसर्च बेस्ड कंटेंट मिलेगा आपको, क्योंकि पेट का बड़ा स्पेसिफिक सा syllabus है, प्रॉपर मेंशन किया गया है और अब तक के पेट के एग्जाम में ये देखा गया है कि syllabus को उन्होंने एज इट इज फॉलो किया है, ठीक है। तो आइए देखते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता से प्रश्न पूछे जाएंगे, वैदिक संस्कृति से प्रश्न पूछे जाएंगे आपके, बौद्ध धर्म, गौतम बुद्ध जीवनी एवं शिक्षाएं। ध्यान देना, बौद्ध धर्म से गौतम बुद्ध की जीवनी और उनकी शिक्षाएं, सिर्फ यहीं से प्रश्न पूछे जाएंगे और यहीं आपको पढ़ना है और यहीं से मैं आपको पढ़ाऊंगा। क्लियर? आगे देखते हैं, जैन धर्म, महावीर जीवनी एवं शिक्षाएं, मौर्य वंश, सम्राट अशोक, अशोका है ना, अशोका के बारे में कौन नहीं जानता। गुप्त वंश से समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, हर्षवर्धन, राजपूत काल, सल्तनत काल, मुगल साम्राज्य, मराठा, ब्रिटिश राज का अभ्युदय एवं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। ब्रिटिश राज्य का अभ्युदय यानी कि किस तरह से ब्रिटिश साम्राज्य धीरे धीरे आकर भारत में उभरा और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम तक का प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। याद है ना आपको, मंगल पांडे है ना, फ्रीडम फाइटर। आगे देखो, ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव, ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव कि जो ब्रिटिश राज था उस दौरान, जैसे वर्तमान सरकार है इस दौरान क्या इकोनॉमिकल और सोशल इश्यूज हैं, ऐसे ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम में जो आर्थिक और सामाजिक प्रभाव थे उससे लेकर आपको प्रश्न पूछा जाएगा। आई होप आपको दोस्तों भारतीय इतिहास का कंटेंट क्लियर हो गया होगा, कहीं भी कोई भी किसी भी तरह का डाउट नहीं होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इंडियन नेशनल मूवमेंट, ठीक है। इसमें स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष के बारे में, यानी कि जब फ्रीडम फाइटिंग स्टार्ट हुआ ना, स्वाधीनता प्राप्त करने के लिए हमारे देश के नौजवानों ने, बुद्धिजीवियों ने, गरम दल और नरम दल ने, सबने मिलकर जब आंदोलन स्टार्ट किया तो स्टार्टिंग फेज क्या रहा, वहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सारा नहीं पढ़ना है आपको, कहीं ऐसे पढ़ने लग जाओ फिर महात्मा गांधी और ये वो, ये सारी चीजें, इनके जो महात्मा गांधी जी हैं या फिर नेहरू जी, इनका एक स्पेसिफिक कंटेंट पढ़ना है जो इन्होंने प्रॉपर मेंशन किया हुआ है, ठीक है। देखो इधर, स्वदेशी तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन, महात्मा गांधी तथा अन्य नेताओं की भूमिका। स्वदेशी आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसमें महात्मा गांधी एवं अन्य नेताएं जो उस टाइम पे एक्टिव थे इन आंदोलनों में, उनकी क्या भूमिका थी, किस तरह से वो हमारे देश को स्वतंत्र कराने में अपना योगदान दिया उन्होंने, ये पढ़ना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्रांतिकारी आंदोलन। नेक्स्ट देखते हैं क्रांति क्रांतिकारी आंदोलन तथा उग्र राष्ट्रवाद का उदय, यानी कि जो क्रांतिकारी आंदोलन थे और जो उग्र राष्ट्रवाद था उनका उदय कैसे हुआ, है ना। गरम दल कैसे उदय हुआ, क्या ऐसी परिस्थितियां बनी, होता ना क्या ऐसे ऐसी घटनाएं घटित हुई कि जिसकी वजह से उग्र दल, गरम दल उभर कर आया, क्यों उसे अपने आने का एहसास हुआ कि अब हमें भी सक्रिय भूमिका निभाना चाहिए स्वतंत्रता संग्राम में, क्यों। जय हिंद जय भारत। देखो इधर, विधायी संशोधन तथा ब्रिटिश इंडिया एक्ट 1935, क्लियर। नेक्स्ट है आपका भारत छोड़ो आंदोलन, आजाद हिंद फौज तथा नेताजी सुभाष चंद्र बोस, है ना, यहां से पूछे जाएंगे प्रश्न। आगे देखते हैं, अब भूगोल देख लो, भूगोल भी इंपॉर्टेंट है भाई, लेकिन उसका भी एक सिस्टम दे रखा है, सारा प्रश्न सिस्टम से पूछा जाएगा। कहां से पूछा जाएगा? सिस्टम से, ध्यान दो। भूगोल से, जियोग्राफी से, भारत एवं विश्व का भौतिक भूगोल, किसका? भारत एवं विश्व का भौतिक भूगोल। यहां से नदियां तथा नदियों की घाटी, भूजल संसाधन, पर्वत पहाड़ियां तथा हिमनद, मरुस्थल और शुष्क क्षेत्र, वन, खनिज संसाधन, विशेषकर भारत में। भारत में जो खनिज संसाधन संसाधन है उन्हीं से विशेषकर प्रश्न पूछे जाएंगे। America, London, Russia, Pakistan, China के मत पढ़ने लग जाना, ज्यादा पढ़ने की हड़बड़ाहट में, जितना कहा है उतना ही करना, ठीक है। फॉलो मी, वॉच, देखो, भारत एवं विश्व का राजनैतिक भूगोल, भारत का और विश्व का राजनैतिक भूगोल, भूगोल, ठीक है। क्या राजनैतिक यानी कि पॉलिटिकल मैप देखना है आपको। जलवायु तथा मौसम, टाइम जोन, जनसंख्या परिवर्तन तथा प्रवास, क्लियर है। भूगोल आपको बता दिया। आइए नेक्स्ट देखते हैं कि कहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा। दोस्तों इंडियन इकोनॉमी यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था, इंडियन इकोनॉमिक्स से आपके जो प्रश्न बनेंगे मैं वो आपको बताता हूं। भारतीय अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इक्यानवे तक, यानी कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद और उन्नीस सौ इक्यानवे तक की जो भारतीय अर्थव्यवस्था है वहां से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। समझ में आएंगे, देखेंगे। योजना आयोग तथा पंचवर्षीय योजनाएं, मिश्रित अर्थव्यवस्था का विकास, निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र, हरित क्रांति, दुग्ध विकास एवं ऑपरेशन फ्लड, बैंकों का राष्ट्रीयकरण तथा सुधार। ध्यान देना, नेशनलाइजेशन ये तो हर एग्जाम में पूछा जाता है, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, इसकी पूरी प्रक्रिया के बारे में यहां से प्रश्न आपके बनते हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार तथा उसके बाद की अर्थव्यवस्था, वर्ष दो हज़ार चौदह के पश्चात के आर्थिक सुधार। क्लियर है? ठीक है, आ जाओ। कृषि सुधार, ढांचागत सुधार, श्रम सुधार, आर्थिक सुधार, GST, goods and services tax, है ना, जीएसटी से पूछे जाएंगे क्वेश्चन। कहां से? जीएसटी से। नेक्स्ट देख लो, भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन, भारतीय संविधान लोक प्रशासन, Indian constitution and public administration, कितने अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे? पांच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। क्लियर है? अब देखो कहां कहां से पूछे जाएंगे भारतीय संविधान से प्रश्न। भारतीय संविधान की मुख्य विशेषताएं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जो मुख्य विशेषताएं हैं वहां से भी प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहां से लिए गए थे? आयरलैंड से लिए गए थे। ठीक है, यहां देखो मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य, संसदीय प्रणाली, संघीय प्रणाली, संघ एवं केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र एवं राज्य के संबंध, ठीक है, न्यायिक ढांचा, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय, जो न्यायिक ढांचा है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, वहां से प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। ठीक है, स्पेसिफिक दे रखा है इसमें, देखो सेशन कोर्ट से नहीं पूछेंगे, इन्होंने दे रखा है कि न्यायिक ढांचा सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय से। नेक्स्ट देखो जिला प्रशासन, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से प्रश्न पूछे जाएंगे आपके। नेक्स्ट है स्थानीय निकाय तथा पंचायती राज संस्थाएं, स्थानीय निकाय और पंचायती राज संस्थाएं जो भी हैं उनसे प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। क्लियर है दोस्तों? वेरी गुड, आ जाओ।
अभी आप देख पा रहे हो सामान्य विज्ञान, जनरल साइंस, ठीक है, देख पा रहे हो जनरल साइंस, प्रारंभिक भौतिक विज्ञान, प्रारंभिक रसायन विज्ञान, प्रारंभिक जीव विज्ञान। प्रारंभिक पढ़ पा रहे हो ना, प्रारंभिक, प्रारंभिक का अर्थ क्या है? बेसिक, बिल्कुल बेसिक प्रश्न पूछे जाएंगे, डरने की कोई जरूरत नहीं है। जिनका साइंस का बैकग्राउंड नहीं है, इस प्लेटफॉर्म पे आपको ऐसा पढ़ाया जाएगा कि मजा आ जाएगा, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं। प्रारंभिक अंक गणित, एलिमेंट्री अर्थमेटिक, जिनसे बच्चों को डर लगता है, आज के बाद नहीं लगेगा, ठीक है, ध्यान दो। पूर्ण संख्या और भिन्न तथा दशमलव, प्रतिशतता, साधारण अंक गणित समीकरण, वर्ग एवं वर्गमूल, घातांक एवं घात, औसत। बताओ कितना बेसिक कॉन्सेप्ट है ना, बिल्कुल बेसिक syllabus दे रखा है, बिल्कुल ही आसान है, देख रहे हो। और टोटली फाइव मार्क्स के पूछे जाएंगे। बताओ पांच नंबर की मैथ आएगी आपकी, ये मैथ नहीं न्यूमेरिकल एबिलिटी है, बिल्कुल बेसिक छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए और आपका एग्जाम पेट क्लियर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखो, सामान्य हिंदी, जनरल हिंदी, क्या जनरल हिंदी, जनरल हिंदी के बारे में देख लेते हैं। संधि, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, लिंग, संस्कृत भिन्नार्थक शब्द, मुहावरे एवं लोकोक्तियां, सामान्य अशुद्धियां, लेखक और रचनाएं, गद्य एवं पद्य, ठीक है। उसके बाद सामान्य अंग्रेजी, जनरल इंग्लिश से प्रश्न पूछे जाएंगे, अंग्रेजी व्याकरण, अपठित गद्यांश पर आधारित प्रश्न, क्लियर है। ये आपके कितने के फाइव फाइव मार्क्स के आएंगे। तो आप इस बात का विशेष ख्याल रखना कि syllabus UP triple S C PET का इन्होंने स्पेसिफिकली पूरा क्लासिफाई कर रखा है कि जहां से इनको प्रश्न पूछने हैं। आगे देख लेते हैं, तर्क एवं तर्क शक्ति, लॉजिक एंड रीजनिंग, वृत्त एवं लघु, लघु से, क्रम एवं रैंकिंग से, संबंध, समूह से भिन्न को अलग करना, कैलेंडर एवं घड़ी, कारण और प्रभाव, कोडिंग डिकोडिंग, संख्या तथा अक्षर, निगमनात्मक तर्क कथन विश्लेषण एवं निर्णय। नेक्स्ट है आपका इलेवेंथ पॉइंट, सामयिकी यानी कि करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स में मैं आपको बता दूं भारतीय एवं वैश्विक से प्रश्न आपके बनने वाले हैं, ठीक है। आ जाओ आगे देख लेते हैं दोस्तों। अभी आपको देख पा रहे हैं सीरियल नंबर ट्वेल्व, यह है सामान्य जागरूकता, जनरल अवेयरनेस, ठीक है। अब इसके बारे में, जनरल अवेयरनेस के बारे में मैं आपको अवेयर करता हूं, आ जाओ। देखो, भारत के पड़ोसी देश, देश, राजधानी एवं मुद्रा, भारत के राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश, भारतीय संसद, राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा, विधान परिषद, ठीक है, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवस, विश्व संगठन एवं उनके मुख्यालय, भारतीय पर्यटन स्थल, भारत की कला एवं संस्कृति, भारत एवं विश्व के खेल, भारतीय अनुसंधान संगठन, प्रसिद्ध पुस्तकें और उनके लेखक। जैसे प्रेमचंद ने कौन सी पुस्तक लिखी थी बता दो? गोदान, है ना? रामधारी सिंह दिनकर का नाम सुना है आपने? जयशंकर प्रसाद, बोलो, सुना होगा जयशंकर प्रसाद का। रामधारी सिंह दिनकर, जंजीर भरा अवसाद मुझे, हा हा दुर्योधन बांध मुझे, किसने लिखा है? कमेंट में बताओ। देखो, पुरस्कार एवं विजेता, जलवायु परिवर्तन एवं पर्यावरण, थर्टीन पॉइंट है आपका अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन एवं विश्लेषण, दो गद्यांश, ठीक है, ये आपका टेन मार्क्स का पूछा जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, ग्राफ की व्याख्या एवं विश्लेषण, दो ग्राफ आएंगे, उनकी व्याख्या और विश्लेषण पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, तालिका की व्याख्या एवं विश्लेषण, तालिकाएं, प्रत्येक पर पांच प्रश्न पूछे जाएंगे और कुल दस अंक के ये होंगे। क्लियर है? अभी आपको पूरा syllabus बता दिया, एक एक syllabus को क्लियर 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 करके बता दिया आपको, कहीं भी कोई भी किसी भी तरह का डाउट नहीं रह जाएगा आज की बात, ठीक है। कुछ भी अगर समझ रहे हो, कुछ भी का मतलब कुछ भी, वो कुछ भी क्या होना चाहिए, एग्जाम से रिलेटेड होना चाहिए, है ना। एग्जाम से रिलेटेड अगर कुछ भी पूछना है तो कमेंट बॉक्स में आप तुरंत पूछो, मैं इमीडिएट रिस्पॉन्ड करूंगा आपको, ठीक है। बिल्कुल हेजिटेट नहीं होना है, कैसे प्रिपरेशन करनी है आपको, क्या पढ़ना है ये बता दिया मैंने, कैसे पढ़ोगे वो पढ़ाऊंगा मैं, समझ रहे हो। और देखना इस UPSSSC pet में आपका सिलेक्शन मिलेगा आपको, ठीक है दोस्तों। आइए कुछ बेसिक शर्तें जो बना रखी है हमारी सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने शर्तें क्या लागू की हैं UPSSSC pet को लेकर, आइए उसको देख लेते हैं। क्रमांक एक से नौ पर अंकित शैक्षणिक विषयों से संबंधित प्रश्नों की कठिनाई का स्तर, डिफिकल्टी लेवल, राष्ट्रीय शैक्षिक एवं अनुसंधान परिषद एनसीईआरटी द्वारा निर्धारित सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी स्तर का होगा, यानी कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी स्तर का एनसीईआरटी पर बेस्ड एग्जाम का जो पैटर्न है वहीं से, जो उसका एजुकेशनल पैटर्न है वहीं से प्रश्न पूछे जाएंगे। क्लियर है, ये भी बता दिया आपको। नेक्स्ट देखो, परीक्षा का प्रकार वस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित होगा, यानी कि यानी कि आपका एग्जाम एमसीक्यू बेस्ड होगा। एमसीक्यू बेस्ड जो नए हैं वो जरूर देख लो क्या होता है, मैं आपको बताता हूं। एक प्रश्न हो गया आपका, है ना, ठीक, उसके चार ऑप्शन हो गए ए बी सी डी, इसे कहते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों एमसीक्यू, समझ रहे हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। यहाँ पे आपको मल्टीपल में चार चॉइस मिल जाएंगे और एक क्वेश्चन मिल जाएगा। खुश हो ना, खुश रहो, ठीक है। इसे कहते हैं एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन। एग्जाम आपका इस तरह से पूछा जाएगा, ये आपका syllabus रहने वाला है। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए ध्यान से सुनो, ठीक है, जो सतर्क देखो, खुश हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सतर्क भी रहो, है ना, नहीं तो कभी खुशी कभी गम हो जाएगा। ध्यान दो जरा। अभी देखो, प्रत्येक गलत उत्तर हेतु वन फोर्थ अंक की कटौती की जाएगी। अगर एक क्वेश्चन अगर आपने गलत कर दिया तो वन फोर्थ मार्क्स की आपके डिडक्शन होंगे। समझ रहे हो इस बात को, क्या होंगे, डिडक्शन होंगे, कट कर दिए जाएँगे आपके मार्क्स। समझ रहे हो, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है एग्जाम में, इस बात को विशेष ध्यान रखना और इसको ध्यान में रखकर ही प्रयास करना एग्जाम में। जो भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो प्रयास करना, एक्यूरेसी मेंटेन करो। क्लियर है? आ जाओ आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्लियर है? कहीं देख लिया ना आपने, तो नेगेटिव मार्किंग है इसमें वन फोर्थ की है, ये बात आप विशेष ख्याल रखना इस बात का। syllabus आपको बता दिया गया है, क्या क्या syllabus रहने वाला है, कहां से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, आपको ये बता दिया गया है। ठीक है दोस्तों, कोई भी डाउट हो, कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हैं तो आप तुरंत पूछिए, आपको मैं अभी इमीडिएट रिस्पॉन्ड करता हूं। ठीक है, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट क्लास में to the point exam oriented content लेकर, ताकि आपके सपने को हम साकार कर पाए। ठीक है, बेस्ट ऑफ लक।